दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि REET level 1 की फाइनल कट ऑफ कितनी जा सकती है document verification के बाद में। जैसा कि पता है कि रीट का रिजल्ट है वो डिक्लेयर हो चुका है और आपने कट ऑफ ही देखी है कि काफ़ी भारी भरकम ये कट ऑफ आई है, ठीक है। और अब जो आप बच्चों आपके मन में ये सवाल आ रहा है कि जो फाइनल रिजल्ट होगा document verification के बाद में उसकी कट ऑफ क्या रह सकती है, उसके बारे में हम इस वीडियो के अंदर बात करेंगे। सबसे पहले दोस्तों मैं आपको सभी को धन्यवाद देना चाहूँगा, आप सभी को शुभकामनाएं देना चाहूँगा जिन जिन भाइयों का, जिन बहनों का इस REET level 1 के अंदर सिलेक्शन हुआ है। तो सबसे पहले तो आप अपना स्कोर है वो कमेंट बॉक्स में लिखकर बताएँ कि आपका सिलेक्शन हुआ है या नहीं हुआ है। आप सभी कमेंट कीजिए, जिनका हुआ है वो भी कमेंट कीजिए और जिनका नहीं हुआ है वो भी कमेंट कीजिए कि वो आखिर कितने नंबर से पीछे रह गए हैं। तो चलिए दोस्तों अब बात करते हैं कि जो फाइनल कट ऑफ आएगी document verification के बाद में वो कट ऑफ कितनी रह सकती है। देखिए दोस्तों, जो कट ऑफ में पिछली बार की दे देखा जाए तो पिछली बार भी जो देखा गया था कि जो कट ऑफ थी फाइनल कट ऑफ वो थी जो document verification जो पहले कट ऑफ आई थी उससे 2 या 3 नंबर ही ज़्यादा थी। तो इस बार अगर उसकी आधार पर देखा जाए तो इस बार भी आप ये मान के चलिए कि जैसे जनरल की 186 है तो ये मान के चलिए जो फाइनल कट ऑफ होगी वो 188 या 189 के आसपास रहने की संभावना है। जैसे एससी की 157 पर गई है तो ये मानिए कि 160 के आसपास, एक सौ उनसठ, एक सौ साठ के आसपास ये अड़ सकती है। मतलब ये है कि आप ये मान के चलिए कि आपकी जो कट ऑफ, आपका जो ये जो कट ऑफ है इसके अंदर आपको 2 या 3 नंबर एक्स्ट्रा ऐड कर लेना है फाइनल document verification के बाद में जो कट ऑफ आएगी सेफ जोन के लिए। तो दोस्तों ये आपको ये वीडियो कैसी लगी लाइक करें और चैनल पर चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।